शुर正 इस वीडियो में मैं यह कवर करना चाहता ओंखिक कैसे डिसाइड करें कि ड्रॉप करे और ना करें आप में से काफी सारे लोगों ने एक्जाम दिया अब आपको डिसाइड करना है कि कैसे ड्रॉप करें ना करें मुद्ध यह है कि नीट 2021 ठीक है नीट 2021 यह अल्मूस 100% शूर है कि वो सेकिंड में को होगा और यह मैंने क्लाइफ सेशन में पी समझाया था में बैस टाइम होता है यदि आपको बहुत बड़े क्राउड को हैंडल करना है क्योंकि उसके बाद उसके पहले उसके बाद काफी बड़सात होती है उसके पहले काफी ठंड पड़ रही होती है इवन इलेक्शन भी उस टाइम पर होते है नीट के एक्जाम में 2021 के एसाब से देखेंगे करीब 31 से 32 वीक्स पचाहें ठीक है अब अब क्या है कि यदि आप डिसाइड करेंगे कि आपको कुछ अच्छा कॉलेज मिला है नहीं मिला वो नवमबर एंड मिड दिसेंबर तक फ्रीज होगा नवमबर एंड मिड दिसेंबर का मतलब है कि दो मैने और तो 31 तो 32 वीक्स में से माइनस 8 वीक्स हो जाएंगे ठीक है तो उसके बाद करीब 24 हफ्ते बचेंगे और 24 हफ्ते हैं आपको पता है 96 chapters का syllabus है तो मैं आपको मोटा मोटा criteria दे देना चाहता था आप अपने उपर लगा के अपनी situation के उपर लगा के decide कर सकते हैं कि आपको drop करना नहीं चाहिए करना चाहिए और नहीं करना चाहिए यदि आप first attempt पर थे आपने इसी साल नीट का इसी साल पहली बार नीट का exam दिया इसी साल बोर्ड का exam दिया था मैं एक जीता चाहता example हूँ मेरा पहली बार में selection नहीं हुआ था ड्रॉप करके IT Delhi में selection हो गया था आप लोग obviously IT के तयारी नहीं कर रहे और मैं एक बुड़ा हूँ 20 सल पुरानी बात कर रहा हूँ ठीक है पर मुझे genuinely लगता है कि यदि आपने board exam और neat exam साथ में दिया है आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि आपका December तक कहीं पर admission हो भी जाता है by any chance है ना या प्रेशर में है BAC, MAC में admission ले लेते हैं जो मिल रहा है ले लेते हैं आपकी classroom classes तो start नहीं होंगी माई के exam से पहले ठीक है तो कोई practice वगरा तो करनी पाएंगे सब online हो रहा होगा तो बहतर है कि आप एक अच्छा short दे और अगले साल exam दे जो first attemptor थे जिन्होंने इस साल 12th का exam दिया था वो चीज़ क्लियर है दूसी चीज़ यह है यदि आपने already एक बार drop किया हुआ है तो क्या आपको वापिस exam देना चाहिए नहीं देना चाहिए यदि आपका 500 के उपर है यदि आपक काफी सिंपल आगया था काफी लोग के बखके रह गया थे इतने ज्यादा सिंपल पेपर से कट आफ 600 एक्सपेक्टेड है पासों के उपर है तो देना चाहिए पासों के उपर है और 600 के नीचे है ठीक है यदि आप बिलकुल borderline case पर है तो मैं recommend करूंगा कि तयारी चालू कर दीजे counseling process में participate करिये और ultimately नहीं मिलता तो अपनी तयारी continue हो जाएगी पर मुद्धा यह है कि आप यदी आठ हफ़ते वेट कर गए और मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि यदि आपने अपने दिमाग में बठा लिया शायद मिल जाएगा शायद मिल जाएगा यह hope जो कर दीजे हमने schedule डाल दिया है जो कल से start हो जाएगा 2021 aspirants के लिए काफी tight schedule है मुझे तीन चार दिन लगा है मैं सोचा था एक दो दिन में बना दूँगा क्योंकि मैं देख रहा था कि दिन में 10-11 घंटे से जादा ना हो है ना तो time कम बच रहा है और इसलिए बहुत जादा ज चालू करिए आप यदि 610 के आसपास हैं है ना 600 के उपर है तो रिस्क नहीं फिर भी इती आप रुख सकते हैं ठीक है पर यदि आप पासों से 600 के बीच में आप जैनूरी रिस्क ले रहे हैं और वो मत लीजिए क्योंकि उसके बाद 24 सब्सक्राइब बचेंगे ठीक है जि 1,500,200 नमबर है तो भी वापस अटेम्ट करिए आप अच्छी तरह तैयारी नहीं कर पाए बाद में कोविट का टाइम मिला पर मेंटली आप रेड़ी नहीं थे कि आप पहली बार एक्जाम देंगे आपने जाके लिख दिया तो फर्स्ट अटेम्टर को तो लिखना ही है च अटेमेंट करूँगा कि आपको डॉब करना चाहिएं यद JR आप में motivation है ठाहिक है और आपको पता है यूगनो कहाँ पर फिक्स करनी है प्राब्लम्, यूअror which problem to fix ठीक है पर यदि आप में motivation और खुद में confidence नहीं है तो मत करिये वापिस तयारी motivation है exam देख लिया समझ में आगया क्या problem है definitely करिये और किस case में मत करिये आपके आसपास वाले करें बेटा कर ले तयारी बेटा कर ले आपका मन नहीं है आपका दिल किसी और चीज़ में बिलकुल भी मत करिये बिलकुल भी मत करिये यदि आपका खुद का नहीं है इवन मैं first attemptor से भी बोल रहा हूँ यदि आपका खुद का मन नहीं है तयारी करने का आपके आसपास वाले push कर रहे हैं बिलकुल भी मत करिये मैं parents को बोलना चाहता हूँ आपका बच्चा यदि वापिस तयारी करना चाहता है ठीक है मुझे काफी सारे लोग का caller है सर आप बच्चे को समझा दीजे नहीं आप बच्चे से बात करिये और आप समझने की कोशिश करिये कि क्या वो सच में तयारी करना चाहता है क्या वो डॉक्टर बनना चाहता है तो यदि बच्चा खुद तयारी नहीं करना चाहता यदि student खुद तयारी नहीं करना चाहता तो आप तयारी मत करिये पर आप करना चाहते है motivation है और आपको पता है और यदि आप हमारे से तयारी करना चाहते हैं हमने schedule publish कर दिया है कल से start हो जाएगा वो schedule उस schedule के हिसाब से आप पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद हमारे revision live session चालू हो जाएंगे पर यदि आपको तयारी हमारे साथ करनी है मैं आपको strongly recommend करूँगा अभी से start करिए और crack करने के कोशिश करिए time अभी बाकी है मैंने schedule बनाने का purpose यह था कि आपको confidence मिले कि हाँ बचे हुए time में तयारी हो सकती है ठीक है बच्चो